जय माता दी मित्रों, आपका मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल meri pyari kalka maa में। मित्रों, आज का विषय है कि माता काली की पूजा में हमसे क्या गलतियाँ ऐसी हो जाती हैं कि हमारी जो पूजा है वो फलीभूत नहीं हो पाती, वो सफल नहीं होती, जिसका हमें कोई फल नहीं मिलता और हमारी जो माँ भगवती हैं वे प्रसन्न नहीं हो पाती। आप किसी भी देवता की पूजा करते हैं, आपका जिसमें आपकी श्रद्धा होती है, वे हनुमान जी भी हो सकते हैं, माता काली भी हो सकती हैं, भोले बाबा भी हो सकते हैं, जिसको भी आप मानते हैं। तो आप अपना हंड्रेड परसेंट जो है दे रहे हैं, आप मन लगाकर उनकी सेवा करते हैं, लेकिन जो गलती हो रही है वो शायद हमें भी पता नहीं होती और शायद हम ढूंढते भी नहीं। हम सिर्फ ये सोचते हैं कि हमारे जो इष्ट हैं, हमारी माँ भगवती हैं, वे हमारी क्यों नहीं सुनती, हम इतनी समस्याओं से घिरे हुए हैं तो हमारे इष्ट हम पर ध्यान क्यों नहीं दे रहे, वे हमारे दुखों का अंत क्यों नहीं कर देते। तो कहीं ना कहीं आप अपने इष्ट को दोषी ठहरा देते हैं, जो कि आपकी सबसे बड़ी गलती होती है। तो आज हम इन्हीं विषयों पर बात करने वाले हैं कि ऐसी क्या वे गलतियां हो रही हैं जिसकी वजह से हमारी जो पूजा है वो फलीभूत नहीं हो पा रही। पूजा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें आपको मिलता तो बहुत कुछ है, किंतु पहले आपको देना होता है। यदि मैं साधारण सी भाषा में कहूँ तो कोई वस्तु आप लेते हैं तो आप उसका मूल्य चुकाते हैं, तब वो आपको प्राप्त होती है। तो भक्ति का मार्ग भी यही है कि सबसे पहले आपको देना होता है। तो क्या देना होता है? सबसे पहले आपको अपना विश्वास देना होगा। अपने इष्ट पर विश्वास करना जो है, पूर्ण विश्वास होना बहुत ही ज़रूरी है यदि आप भक्ति के मार्ग पर हैं। अपने इष्ट के प्रति तभी जाकर जो है आपकी भक्ति सफल होगी, आपकी पूजा पाठ जो है वो फलीभूत होगा। भक्ति के मार्ग में जो विश्वास है वो नींव है आपकी भक्ति की। यदि आप माता काली की पूजा करते हैं तो आप किसी समस्या से घिरे हुए हैं, आपको कहीं भी उपाय नहीं मिल रहा और आप पूजा पाठ तो कर रहे हैं लेकिन आपकी समस्या समाप्ति नहीं हो रही, तब आपके मन में अविश्वास की भावना अपनी माँ के प्रति आ जाती है कि माँ कुछ क्यों नहीं कर रही। तो ऐसी भावना उत्पन्न होती है जिसकी वजह से आपकी पूजा फलीभूत नहीं हो पाती, क्योंकि अविश्वास आ गया।
दूसरी बात, अगर की जाए तो कुछ लोग सेवा तो करते हैं, बहुत ध्यान रखते हैं और अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं, कोई भी कमी नहीं छोड़ते, लेकिन वो क्या कर बैठते हैं, वो अपनी पूजा का दिखावा करते हैं, अपना गुणगान करते हैं, अपनी महानता के बारे में जो है बताते हैं सबको, जो कि माता काली को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। दिखावा करने वाले लोग उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ऐसे व्यक्ति तो आपको बहुत ही जो है देखने को मिल जाएंगे कि वे अपनी भक्ति का इतना दिखावा करते हैं कि बस पूछिए ही मत। तो इस चीज़ में भी उनकी पूजा वो फलीभूत नहीं हो पाती, माता उनसे कभी भी प्रसन्न नहीं होती, क्योंकि ये भी एक गलती है जो किसी भी भक्त के द्वारा की जाती है। देखिए, माता काली की पूजा एक ऐसी पूजा है जिसमें व्यक्ति को समय समय पर अनुभव होते हैं। ऐसी परिस्थितियां जो हैं आती हैं जब वे पूर्णतः भक्ति में लीन हो जाते हैं कि काफ़ी सारे अनुभव उनको देखने को मिलते हैं, लेकिन वे क्या कर बैठते हैं, वे अन्य व्यक्तियों के साथ उनका साझा करते हैं, चाहे वे उनके परिवार के सदस्य हैं, बाहर के सदस्य हैं, लेकिन सबको वो अपने अनुभव बताते रहते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा बड़ी गलती है जिससे आपको आपकी पूजा का फल जो है नहीं मिलेगा, वो फलीभूत ही नहीं हो पाती। तभी हमें आध्यात्मिक अनुभव होने बंद हो जाते हैं, क्योंकि आपने जो है उनका साझा किया, आप शेयर करने लगते हैं अन्य व्यक्तियों के साथ, जिसके कारण माता काली की पूजा वो फलीभूत नहीं हो पाती। कुछ लोग maa kali ki pooja करते हैं तो सिर्फ माँ काली की ही पूजा करते हैं, लेकिन माँ काली कभी अकेली नहीं चलती। माँ काली सदैव भैरव बाबा जी के साथ, हनुमान जी के साथ चलती हैं। हनुमान जी और भैरव बाबा के बगैर जो है माता काली की पूजा फलीभूत नहीं होती, उनकी अकेले की पूजा कभी नहीं होती, वे अकेली नहीं चलती। और साथ में आपको भोले बाबा की पूजा भी करनी होती है। तो इन कारणों की वजह से भी आपकी जो पूजा है वो फलीभूत नहीं हो पाती। उन्हें ज्ञान ही नहीं होता कि उन्हें सहायक देवों को भी पूजना होगा, जिससे माँ काली जो हैं प्रसन्न होती हैं। यदि ये गलती आप करते हैं तो आपकी पूजा कभी सफल नहीं होगी, आपको आपकी पूजा का फल नहीं प्राप्त होगा। कुछ लोग जो हैं पूजा के दौरान डर का भी अनुभव करते हैं, परंतु हमें डरना नहीं है, क्योंकि वे माँ हैं, वे किसी का बुरा नहीं कर सकती, क्योंकि वे जब भी आएंगी तब भी आपका भला ही करके जाएंगी। वे जब भी आती हैं भला करके ही जाती हैं। यदि आप उनसे डरते हैं, डर का एक अपने मन में भाव रखते हैं, तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे।
कभी कभी व्यक्ति क्या गलती कर बैठते हैं कि वो अपना पूरा समर्पण भाव पूजा में नहीं कर पाते, उनका मन केंद्रित नहीं होता, वे एक जगह पर टिक नहीं पाते। तो इस वजह से भी आपकी पूजा का फल आपको प्राप्त नहीं होता, क्योंकि आपको पूर्णतः समर्पित होना होगा माँ के चरणों में। और कुछ व्यक्ति पूजा तो करते हैं लेकिन वे नियम नहीं निभाते, जैसे वे मांसाहार करते हैं और ऐसी वस्तुओं का सेवन करते हैं जो उन्हें नहीं करनी चाहिए थी, तो ये भी सही नहीं है, जिनकी वजह से आपकी पूजा सफल नहीं होती। क्योंकि माता काली की पूजा में आपको नियमों का पालन करना होगा, उनका ध्यान रखना होगा। अज्ञानतावश की गई भूल भूल नहीं होती, लेकिन यदि आप जानबूझकर करते हैं तो वो भूल ही मानी जाएगी। और सबसे बड़ी गलती, जब कुछ व्यक्ति माँ काली की पूजा शुरू करते हैं तो वो छोटी पूजा से शुरू नहीं करते। जैसे उन्हें आ, कोई ज्ञान नहीं है पूजा के बारे में, कुछ पता नहीं है, लेकिन वो बड़ी साधना करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें करना क्या चाहिए, उन्हें एक छोटी पूजा से शुरुआत करनी चाहिए, अपने आप को काबिल बनाना चाहिए। जैसे चालीसा से प्रारंभ करें, कुछ महीने चालीसा करें, एक साधारण पूजा जो है आपको प्रारंभ में जो है करनी होगी। लेकिन वे क्या कर बैठते हैं, वे जो हैं बड़ी पूजा कर बैठते हैं, वे साधना करने लगते हैं, सीधा वे साधना ही करना चाहते हैं, जबकि उन्हें साधना का शय भी पता नहीं होता। तो लोग पूजा करना नहीं जानते लेकिन साधना करना चाहते हैं, तो ऐसी गलती वे कर बैठते हैं जिसकी वजह से उनकी पूजा जो है, साधना जो है वो सफल नहीं हो पाती। कुछ लोगों को गुस्सा इतना आता है कि वे इतनी पूजा पाठ करते हैं, इतनी पूजा पाठ करते हैं कि उनमें इतनी ज़्यादा एनर्जी इकट्ठी हो जाती है, इतनी ज़्यादा एनर्जी एकत्रित हो जाती है कि वो क्रोध के रूप में बाहर आने लगती है। तो लोग क्या करते हैं, वो माता काली को ब्लेम करने लगते हैं कि उनकी पूजा से हमें क्रोध आता है, जबकि सच्चाई ये है कि आपका शरीर शरीर उस ऊर्जा का बैलेंस नहीं कर पा रहा, जिसकी वजह से आपके साथ ऐसा होता है। यदि आप उनकी पूजा करते हैं तो साथ में आपको जो है भोले बाबा की पूजा अवश्य ही करनी चाहिए, जो कि उस उग्रता को शांति में परिवर्तित करते हैं, क्योंकि मात्र भोले बाबा ही हैं जो उग्रता को उनकी शांत कर सकते हैं।
आप ज़्यादा पूजा पाठ नहीं तो सिर्फ एक लोटा जल ही चढ़ा सकते हैं। तो मित्रों, ये सब गलतियाँ जो हैं किसी भी साधक के या भक्त के द्वारा की जाती हैं, जिसकी वजह से उनकी पूजा फलीभूत नहीं हो पाती और माता भगवती उनसे प्रसन्न नहीं हो पाती। तो मित्रों, आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलती हूँ एक नए विषय के साथ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय माता दी, हर हर महादेव।